राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, जिन भी देखिए हस्बैंड वाइफ में हमेशा कलेश लगा रहता है या किसी पराई स्त्री के चक्कर में पड़ गए हैं या फिर किसी गलत राह पर चल पड़े हैं, दोस्तों आज मैं आपको एक अचूक और सरल सा उपाय बताने वाली हूँ जिसको करने से निश्चित ही आपके पति आपके वश में होंगे, आपका कहना वो जीवन में कभी नहीं टालेंगे। दोस्तों ये उपाय ही ऐसा है, इसको करने से निश्चित ही आपके पति आपका कहना मानने लगेंगे। दोस्तों उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा channel Vastu tips for home को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले, बगल में बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों इस उपाय को आपको देखिए शनिवार के दिन करना है। आपको शनिवार के दिन अपने पति का कोई भी कपड़ा ले लें, चाहे तो आप एक दिन पहले ही ये बत्ती बनाकर रख लें। आपको देखिए कोई भी कपड़ा लेना है जो आपके पति का हो, पुराना कोई सा भी कपड़ा ले सकते हैं जो आप यूज़ ना करते हो, लेकिन उनका पहना हुआ होना चाहिए। आप उस कपड़े को देखिए कूट कर, काटना नहीं है, आपको कूट कर थोड़े से रेशे निकालने हैं, यानी धागे निकालने हैं। धागे निकाल कर आपको सात बत्ती तैयार कर लेनी है, यानी जो हम दीपक पे जलाते हैं जो बत्ती, ऐसे बत्ती बना लेनी है, लंबी वाली बाती बना लेनी है। और शनिवार के दिन आपको देखिए 12 बजे से पहले आपको डेली एक दीपक जलाना है। सरसों के तेल का दीपक आपको पीपल के पेड़ के नीचे जलाना है। उस कपड़े का जिसकी आपने बत्ती बनाई है, अपने पति का कोई सा भी कपड़ा ले लें, उसकी सात बत्ती तैयार कर लें और एक एक बत्ती को आपको शनिवार से शुरू करके लगातार शनिवार के शनिवार जलाना है। दोस्तों इस उपाय को आपको देखिए पीपल के पेड़ के नीचे करना है। सुबह 12 बजे से पहले इस उपाय को कर ले, दीपक जलाएं और वहां पर अपने पति की जो भी आपके साथ मतलब अनबन चल रही है या फिर किसी पराई स्त्री के चक्कर में पड़ गए हैं या फिर आप पर बहुत अधिक गुस्सा करते हैं या लड़ाई झगड़ा या मारपीट करते हैं, तो उसके लिए प्रार्थना अवश्य करें। जैसे कहें कि भाई मेरे पति का गुस्सा ठीक हो जाए या जो दूसरी औरत के चक्कर में पड़ गए तो उससे पीछा छूट जाए। इस तरह से आपको अपने पति के प्रार्थना करनी है और वहाँ पर उस दीपक को जलाना है सरसों के तेल में। इस तरह से आपको दीपक जलाकर आना है और पीछे मुड़ के नहीं देखना है। दोस्तों इस उपाय को आपको देखिए सात शनिवार करना है। एक दो शनिवार में ही आपको प्रभाव अवश्य दिखना शुरू हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही सरल है, बहुत ही अचूक उपाय है, इसको जरूर करके देखिएगा। आप दोनों के बीच में जो लड़ाई झगड़े चल रहे हैं तो वो अवश्य खत्म हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को राधे राधे। राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है।